हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका ReshmasTastyFood चैनल में। और आज हम बना रहे हैं लहसुन की सुखी चटनी। लंच थाली को और भी टेस्टी बनाने के लिए आप इस चटनी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस चटनी को आप फ्रिज में एक हफ्ते तक अच्छे से स्टोर करके रख सकते हो। यहाँ पर मैंने 1 कप इतने सूखे हुए नारियल के स्लाइसेस कट करके लिए हैं और इन्हें हम मिक्सी के जार में डालेंगे और इसमें डालेंगे हैं हम लहसुन की कलियाँ। तो यहाँ पर मैंने 10 से 12 इतनी लहसुन की कलियाँ ली हैं। तो इन लहसुन की कलियों पर हमें ना तो दाग धब्बे आधी कटी हुई नहीं लेनी है, अच्छे वाले लहसुन लेने हैं। लहसुन डालने के बाद इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च की पाउडर 1 चम्मच, यानी कि 1 टीस्पून इतनी। जितनी हमने लाल मिर्च की पाउडर ली है उतना ही यहाँ पर हमें नमक भी डालना है। तो 1 टीस्पून इतना नमक। नमक डालने के बाद इस चटनी में हम डालेंगे 2 पिंच इतना हींग। तो यहाँ पर हमने हींग भी डाल दिया है। अब हाफ टी स्पून इतने भुने हुए जीरे की पाउडर डालकर इसे हम मिक्स करेंगे और इसे अब हम पीस लेंगे। और यहाँ पर हमारी लहसुन की सुखी चटनी बनके तैयार है। जीरा डालते वक्त हमारा वीडियो कट हुआ था, लेकिन आप इसे स्किप मत कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।